YouTube app पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
शिमला सचिवालय के बाहर ठियोग कुमार सेन के विधायक कामरेड राकेश सिंघा क्रमिक अनशन पर बैठ गए हैं। अपने विधानसभा क्षेत्र के जनप्रतिनिधियों और किसान बागवानों के साथ 3 दिन के अनशन पर बैठकर राकेश सिंघा ने सरकार पर अनदेखी के आरोप लगाए हैं और अपनी मांगों पर तुरंत गौर करने की मांग उठाई है। सिंघा का आरोप है कि उनके क्षेत्र में सड़क, शिक्षा, स्वास्थ्य और बुनियादी सुविधाओं की भारी किल्लत है और ज्यादातर विभागों में कर्मचारियों के पद पर कोई तैनात नहीं है और सारे पद खाली पड़े हैं। लेकिन सीएम से लेकर विधानसभा और हर मोर्चे पर सरकार के मामले पर संज्ञान न लिए जाने के बाद किसी तरह का कोई सुधार नहीं हो पाया है, जिसके चलते उन्होंने आंदोलन की राह पकड़ी है। चलिए आगे बढ़ेंगे, मौसम की बात करेंगे। हिमाचल के कई इलाकों में मौसम ने करवट ली है और मौसम एक बार फिर से बदल गया है। मौसम ने अपना मिजाज फिर से बदल लिया है। तस्वीरें भी आप टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं। धर्मशाला, नालागढ़, पांवटा साहिब की ये तस्वीरें हैं जहां पर मौसम ने एक बार फिर से अपना मिजाज बदला है। हल्की बूंदाबांदी आप देख सकते हैं, घने बादल आसमान में छाए हुए हैं पांवटा साहिब में आप देख सकते हैं। और किस तरीके से एक बार फिर से मौसम ने करवट ली है, जिसके चलते भीषण गर्मी से लोगों को राहत मिल गई है। तापमान में भी 1 से 2 डिग्री गिरावट दर्ज की गई है, क्योंकि मौसम ने अपना मिजाज एक बार फिर से बदल लिया है और करवट मौसम ने ले ली है। तो इसी खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ मनोज धीमान हमारे संवाददाता धर्मशाला से फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। मनोज, धर्मशाला में मौसम कैसा है?
जी देखिए, लगातार जो है 3 दिन से लगातार भारी गर्मी पड़ रही थी, जिससे लोग जो है वो परेशान हो चुके थे। हाल ही में आज सुबह जैसे 7 बजे के आसपास जो है वो तेज हवाओं के साथ जो है बारिश होना शुरू हुई है।
जी
लगातार बारिश हो रही है, जिससे तापमान में भी गिरावट आई है और दूसरी तरफ जो है वो लोगों को परेशानी, जो गर्मी, भीषण गर्मी थी, तपती गर्मी से परेशानी हो रही थी, उससे भी कहीं ना कहीं जो है वो राहत मिली है।
जी,
शीनम
तो मनोज, सुहावना मौसम हो गया है, लोगों में काफी उत्साह देखने को मिल रहा होगा।
जी, देखिए, ये जो बरसात थी ये बहुत जरूरी होनी थी, क्योंकि गर्मी भी बहुत ज्यादा बढ़ चुकी थी।
जी
साथ ही साथ किसानों के लिए भी ये जो है वो राहत भरी बारिश है, क्योंकि मक्की की फसल की बुआई का कार्य शुरू होना है, साथ ही कई सब्जियों का सीजन जब शुरू होना है तो इसमें जो है बरसात का होना बहुत जरूरी था।
जी
और अगर पर्यटन की बात करूं शीनम, तो पर्यटकों के लिए भी ये एक, जिसे कहा जाता है, एक वरदानी वरदान की तरह बारिश हुई है पर्यटकों के लिए जो गर्मी से जूझ रहे थे और हिमाचल जैसे प्रदेश में ठंड का माहौल नहीं बन पा रहा था, अब जो है बारिश ने ठंड का माहौल बना दिया है और उससे जो है वो पर्यटक भी अच्छे खासे खुश नजर आएंगे और साथ ही जो है वो और से ज्यादा से ज्यादा पर्यटक जो है वो हिमाचल की तरफ रुख करना शुरू करेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया मनोज धीमान आपका तमाम जानकारी देने के लिए। पांवटा साहिब से हमारे संवाददाता प्रेम वर्मा फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। पांवटा साहिब की बात की जाए प्रेम वर्मा, वहां पर बागवानों में किस तरीके का माहौल है, खुशी उनमें देखने को मिल रही है?
जी शीनम, मैं बताना चाहूंगा कि लगातार 2 दिन से आसमान में बादल छाए हुए हैं, जिससे यहाँ के तापमान में भारी गिरावट दर्ज की गई है और जो गर्मी से परेशान लोगों को राहत मिली है।
जी जी
हालांकि अभी तक कोई बारिश नहीं हुई है, लेकिन जिस हिसाब से आज आसमान में बादल हैं उस हिसाब से लगता है कि दोपहर तक या शाम तक बारिश हो जाएगी, जिससे स्थानीय
बिल्कुल, तो कहीं ना कहीं बारिश की संभावना जताई जा रही है, इसी के चलते कहीं ना कहीं आम लोगों में सुहावना मौसम देखकर उत्साह भी देखने को मिल रहा होगा।
स्थानीय लोग भी बहुत खुश हैं क्योंकि गर्मी से निजात मिली है और इसके साथ साथ क्षेत्र के बागवान और किसान ये भी खुश हैं क्योंकि अभी जो है अब फसल की तैयारी में ये लोग लग चुके हैं और बागवान भी अपने अच्छा फसल तभी आता है, बागवानों के फल तभी अच्छे होते हैं यदि यहाँ पर क्षेत्र में बारिश हो जाए। जी शीनम।
चलिए, शुक्रिया आपका प्रेम वर्मा तमाम जानकारी के लिए। नालागढ़ से हमारे संवाददाता जेबी सिंह फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। जेबी सिंह, नालागढ़ में मौसम कैसा है और लोगों में कितना उत्साह है?
हाँ जी शीनम, बताना चाहता हूँ औद्योगिक क्षेत्र बद्दी बरोटी वाला नालागढ़ की अगर बात की जाए तो आज सुबह से ही यहाँ पर बादल छाए हुए थे, बारिश यहाँ पर शुरू हो चुकी थी।
जी
सुबह करीबन 7 बजे के आसपास यहाँ पर बारिश शुरू हो गई थी।
जी
आपको बता देना चाहता हूँ बारिश की वजह से यहाँ पर जो मौसम है उसमें काफी जो इसका तापमान है काफी गिरावट यहाँ पर दर्ज की गई है। कई दिनों से औद्योगिक क्षेत्र बद्दी बरोटी वाला नालागढ़ पंजाब से सटा होने के कारण यहाँ पर बारिश की उम्मीद लगाए हुए थे काफी दिनों से यहाँ के लोग, लेकिन अभी जाके लोगों को जो अभी राहत की सांस मिली है इस जो ये बारिश हो रही है, मौसम कूल कूल हो चुका है और इसका जो फायदा है हमारे जितने भी किसान भाई हैं उनको भी इस बारिश का बहुत फायदा मिल गया, क्योंकि यहाँ पे अभी देखा जाए कि निचले क्षेत्रों में अमूमन मक्की और धान की जो फसल है उसकी यहाँ पर बुआई होनी है, उसके लेकर भी ये जो बारिश है काफी लाभदायक सिद्ध होगी।
जी जी
जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जेबी सिंह आपका तमाम जानकारी के लिए। तो भीषण गर्मी से कहीं ना कहीं लोगों को राहत मिली है, मौसम सुहावना हो गया है, तापमान में गिरावट आई है, चिलमिलाती गर्मी से लोगों को राहत मिल गई है। पांवटा साहिब, नालागढ़ और धर्मशाला की तस्वीरें हमने आपको दिखाई और वहां के संवाददाता ने भी हमें ये बताया कि बागवानों में भी काफी खुशी देखने को मिल रही है। धर्मशाला की बात कर ली जाए, वहां पर बारिश के चलते फसल के लिए इसे अच्छी माना जा रहा है और नालागढ़ में भी औद्योगिक क्षेत्र होने के चलते, पंजाब से सटा होने के चलते गर्मी काफी ज्यादा बढ़ गई थी, लेकिन अब तापमान में गिरावट आई है, जिसके चलते अब थोड़ी सी गर्मी से राहत लोगों को मिल गई है।